चलिए दोस्तों, आज है हमारे पास सिंगल डोर फ्रिज और दोस्तों इसका जो मोटर है, compressor है, उसको चेंज करने वाले हैं। इसमें हमने जो compressor नया लाए हैं वो 53 नंबर का लाए हैं और इसमें दोस्तों पुराना जो compressor लग रहा है वो 45 नंबर का लग रहा है, ठीक है। तो कूलिंग ज़्यादा तेज़ करा है, फास्ट करा है, इसलिए मैंने 53 नंबर का इसमें compressor यूज किया है। और compressor को दोस्तों बदलने से पहले आप लोगों को जितने भी इसके तार वगैरह हैं वो सारे के सारे हटा लेने हैं। और हटाने के बाद आग लगाने से पहले देखिए इस प्रकार से नलकी हटाने से पहले जितनी भी इसके अंदर गैस है उसको आप लोगों को निकाल देना है। अगर गैस आप लोग नहीं निकालोगे तो क्या होगा, हमारा जो फ्रिज में ब्लास्ट होने का ख़तरा रहता है और सारी की सारी जो पाइपलाइन है वहाँ पर मतलब आग वगैरह भी लग सकती है अगर गैस निकलेगी तो, ठीक है। ये काम करने से पहले, compressor चेंज करने से पहले तो आप लोगों को क्या काम करना है, जितने भी इसकी गैस है वो निकाल देनी है, ठीक है। उसके बाद बारी बारी से जितने भी इसमें पाइप जॉइंट हैं, 3 पाइप जॉइंट होते हैं, एक पिनवाल होता है, एक सेक्शन लाइन होता है और एक प्रेशर लाइन होता है, ठीक है। तीनों की तीनों लाइनें आप लोगों को निकाल देनी है इस प्रकार से। अगर आप ट्यूब कटर की मदद से इसको काटना भी चाहते हैं तब भी आप काट सकते हैं, मगर मैंने ट्यूब कटर का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं किया। इसको मैं बहुत ही आराम से यानी कि प्रेशर से ही निकालने की कोशिश करूँगा, जिससे आगे को कोई अगर नए जो compressor में इसको पाइप को लगाऊंगा उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है, यानी कि लीकेज वगैरह नहीं हो। ऐसा होता है कभी कभी हमारे जो नया compressor हम बदलते हैं, अगर ट्यूब कटर से पाइपों को काट देते हैं तो हमारी लीकेज का प्रॉब्लम बन जाती है, क्योंकि इन पर पहले से ही वेल्डिंग हुआ हुआ है, ठीक है। तो अगर नया वेल्डिंग नई जगह करेंगे तो मतलब लीकेज की प्रॉब्लम थोड़ी आती आती है, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान दें। तो सबसे पहले इस compressor को, जो हमारा पुराना compressor है, इसको निकालने के लिए यहाँ पर गोटी लगी हुई होती हैं, तो पेचकस की मदद से या प्लास की मदद से जितनी भी इसकी गोटी हैं वो निकाल देनी है। फिर उसके बाद हमारा जो compressor है दोस्तों, ऊपर की साइड को देखिए इस प्रकार से खींचेंगे तो रबड़ों से अच्छी तरीके से हमारा compressor बाहर की साइड को निकल जाएगा, जिसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं पड़ेगी। देखिए इस प्रकार से, ठीक है। तो compressor थोड़ा गर्म है इसलिए मैंने प्लास यानी कि प्लास का मदद से इसको बाहर निकाला है। देखिए अब इसके अंदर से जितने भी गुटके हैं, जो रबड़ के गुटके होते हैं, जो हमारे compressor को गटगट करता है ना, हिला नहीं compressor, जो वाइब्रेट नहीं करा, इसलिए यहाँ पर हम compressor के नीचे गुटके फांसेंगे। देखिए इस प्रकार से ये हमारा एक गुटका है और इधर भी फांस देंगे, यानी कि अगर compressor के नीचे रबड़ लग जाएगी तो हमारा जो compressor है वो वाइब्रेट नहीं करेगा, गटर गटर की आवाज़ ज़्यादा नहीं करेगा, जिससे हमारा रबड़िंग पर compressor रहेगा और अच्छी तरीके से चलेगा, ठीक है। तो ये गुटके आप लोगों को लगाने बहुत ही ज़रूरी हैं, इन गुटकों को आप लोग कभी नहीं भूलना, ठीक है, जिससे वाइब्रेशन हमारी जो compressor की है वो कम हो जाती है हद तक, यानी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। उसके बाद दोस्तों जितने भी इसके गुटके हमने निकाले थे, यानी कि compressor कभी बाहर को निकल के नहीं गिरा, तो ये हमारे लॉक होते हैं, तो इन लॉकों को हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगा देंगे अच्छी तरीके से।
देखिए ये हमारा जो लॉक है वो दोस्तों लग चुका है। तो चारों लॉक आप लोग लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पर 3 लॉक लगा देता हूँ, बाकी 3 ही बहुत हैं, ठीक है। उसके बाद इनके जो पाइप हैं थोड़े से पीछे को टेढ़े बेढ़े हो रहे थे और पेच का प्लास की मदद से इन पाइपों को मैंने अच्छी तरीके से करा, सीधा कर चुके हैं हम। देखिए अब क्या करेंगे, जितने भी पाइपलाइन है इसके गुटके हैं ये जो कि कंपनी से गुटके यहाँ पर लगे हुए आते हैं, जिससे अगर compressor टेढ़ा बेढ़ा भी हो जाए तो क्या होगा, इन रबड़्स की मदद से इसका तेल नहीं निकल पाता है, तो कंपनी यहाँ पर लगा कर देती है। तो आप लोग इनको भी निकाल सकते हैं बहुत आराम से। बाकी दोस्तों अगर कुछ भी आप लोगों को समझ में नहीं आए तो आप लोग डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं, पूछ भी सकते हैं। मैं सभी चीज़ों का जवाब बहुत ही अच्छे तरीके से सब लोगों को देता हूँ, बहुत ही सोल्यूशन भी देता हूँ, ठीक है। तो नंबर आप लोगों को पे है या डिस्क्रिप्शन में नंबर मैं डाल दूँगा, आप लोग डायरेक्टली कुछ भी सवाल A to Z पूछ सकते हैं, compressor रिलेटेड या फिर रिले सेट से रिलेटेड, यानी fridge में A to Z कोई सी भी प्रॉब्लम हो या फिर AC में कोई सी भी प्रॉब्लम हो, आराम से मैं जवाब दे देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस लाइन को भी हम डायरेक्टली यहाँ देखिए जोड़ेंगे इस प्रकार से। तो दो लाइनें मैंने यहाँ पर लगा ली हैं, एक ये प्रेशर लाइन और एक ये लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखिए, सबसे अगर नया compressor आप लोग चेंज कर रहे हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि टाँका लगाना। अगर आप लोगों का टाँका अच्छी तरीके से लगेगा तो हमारी जो गैस है fridge की वो कभी भी लीकेज नहीं होगी। आप कहते हैं ना कि fridge को रिप्लेस करवाते हैं तो हमारा जो compressor है दोस्तों, यानी कि हमारी जो गैस है वो ज़्यादा दिन नहीं चलती है। तो चलती क्यों नहीं है, क्यों नहीं है गैस, इसी वजह से नहीं चलती है, जिससे हमारे जो टाँका दोस्तों मिस्त्री लोग लगाते हैं वो थोड़ा हल्का लगा देते हैं या फिर किसी चीज़ में इसमें गड़बड़ी कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारी गैस जो है माइनस माइनस लीकेज होकर निकल जाती है और कम हो जाती है। और हम कहते हैं कि हमारी जो fridge है दोस्तों रिपेयर करवाने के बाद चल नहीं पाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, क्योंकि रिपेयर करवाने के बाद हमारा fridge नहीं चलेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो टाँके हैं बहुत ही बारीकी के साथ, कितना भी आप लोगों के पास टाइम लगे मगर टाँका एकदम ज़बरदस्त होना चाहिए fridge के बारे में, fridge का, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग फ्लक्स का इस्तेमाल करें तो ही अच्छा है। फ्लक्स मार्केट में लोकल भी आते हैं, लोकल का इस्तेमाल करोगे तो बिल्कुल भी टाँका नहीं पकड़ेगा। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग वर्लपूल कंपनी का या फिर गोदरेज कंपनी का ही फ्लक्स इस्तेमाल करें, तभी आप लोगों का जो टाँका है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लगने वाला है, ठीक है। तो टाँका आप लोगों को बहुत ही ठंडे दिमाग से लगाना है, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, और जितनी सफाई आप लोग करोगे टाँके में उतना ही बेस्ट रहेगा। तो ये हमारा पिन बाल यहाँ पर लगाएंगे हम, देखिए ये पिन बाल है, इसको यहाँ पर लगाएंगे। तो थोड़ा सा ये गर्म हो रहा है, इसको हम प्लास की मदद से पकड़ेंगे।
देखिए दोस्तों जो पिन वाला है आप लोग थोड़ा ज़ोर लगाएंगे तो अंदर की साइड को पाइप को चला जाएगा और थोड़ा ठोक लेंगे तो अच्छी तरीके से कवर कर लेगा। अब इसको भी अच्छी तरीके से आप लोगों को ब्रिजिंग कर देना है, यानी कि टाँका बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप लोगों का लगना चाहिए, तभी आप लोगों को लगेगा कि हाँ भाई fridge में कुछ काम हुआ है। अब देखिए हमारा जो compressor है दोस्तों वो लग चुका है। अब बात आती है इसमें गैस डालने की। देखिए गैस डालने के लिए ये हमारे पास है वैक्यूम पंप। तो सबसे पहले ये ठंडा हो गया, ठंडा होने के बाद पानी से भी ठंडा कर सकते हैं आप लोग इसको। यहाँ पर इसका पिनवाल खींच देते हैं। सबसे पहले इसका मैं करूँगा वैक्यूम। वैक्यूम करने से पहले एक बार प्रेशर, आप लोग अगर काम कर रहे हैं तो प्रेशर भर के भी देख सकते हैं कि लीकेज नहीं है, मगर मेरे तरह के पास थोड़ा विश्वास है मुझे लीकेज होती नहीं है क्योंकि मैं काम ही इस प्रकार से करता हूँ। ठीक है, तो डायरेक्टली वैक्यूम करूँगा। देखिए ये हमारे पास वैक्यूम मशीन है और एक बार चेक करके तो यहाँ पर 5 मिनट में fridge का वैक्यूम करूँगा। ठीक है, 5 मिनट वैक्यूम करने के बाद अगर हम 10 मिनट भी करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, जितना देर तक आप लोग वैक्यूम करोगे उतना बढ़िया रहेगा। देखिए वैक्यूम करने के बाद यहाँ जो हमारा तेल सा ये धुआं धुआं सा आ रहा है, fridge के अंदर जितना भी कचरा होता है ये हमारा जो वैक्यूम है वो खींच लेता है, और जो कंपनी से fridge होकर आता है वो इन्हीं वैक्यूम की मदद से होकर आता है, जिससे लंबे समय तक fridge हमारा चलता है। यहाँ जो दोस्तों मैं बैठा हुआ हूँ वो कस्टमर का घर है और काफ़ी लोग मुझे देख रहे थे। अब दोस्तों यहाँ पर मैं इस मीटर को भी लगाने के बाद, यानी पहले डायरेक्ट लाइन लगाई और फिर इसके बाद, ठीक है। अब हमारा जो वैक्यूम है दोस्तों क्लियर ही हो चुका है। वैक्यूम करने के बाद आप लोगों को सबसे पहले तो इसको मीटर को बंद कर देना अच्छी तरीके से प्लास की मदद से, जैसे मैंने किया था अभी, ठीक है। उसके बाद ये हमारे पास है एक एंटी चोक, तो इसमें हम एंटी चोक की मदद से जो fridge हमारा चोक वगैरह नहीं हो, जिसकी नलकी वगैरह अच्छी तरीके से चले, तो उसमें इस्तेमाल किया जाता है। इसमें गैस की बात की जाए दोस्तों, गैस में डालने वाला हूँ हाइड्रोकार्बन, ठीक है। हाइड्रोकार्बन का एक फ़ायदा है, फ्लोरॉन भी आप लोग डाल सकते हैं। फ्लोरॉन में बात यह है सारी कि वो चोक ज़्यादा चलती है गर्मी के मौसम में, ठीक है। तो आप लोग हाइड्रोकार्बन डालेंगे, कूलिंग भी फास्ट होगी आप लोगों की और fridge हमारा चोक नहीं होगा। बाकी गैस भी बहुत ही आप लोगों की कम डलेगी, एक जो कहना है हमारी 2 से 3 fridge में आराम से डल जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले देख सकते हैं अब सुई हमारी नीचे को आने लगी। अब हमने बिगर अभी तक fridge को स्टार्ट नहीं किया है, आप लोग ध्यान रखें, अभी तक हमने fridge को स्टार्ट नहीं किया है और fridge के अंदर गैस डाल दिया, ठीक है। प्रेशर की बात की जाए तो 45 से 46 हमारा प्रेशर देख सकते हैं। देखिए और नीचे अभी हमारा जो compressor है वो दोस्तों स्टार्ट हो चुका है और इसका जो वो है प्रेशर है दोस्तों 10 आ जाएगा, ठीक है। यानी कि नीचे की साइड को घूमकर 10 प्रेशर हमारा आ जाएगा, देख सकते हैं। और नीचे जा रहा है और नीचे जा रहा है। जब हमारा प्रेशर 10 से जो हाइड्रोकार्बन का दोस्तों जो प्रेशर होता है वो 10 से 12 प्रेशर होता है। मान लीजिए हमारा जब fridge स्टार्ट है, ठीक है, चल रहा है, तो उस समय हम जब गैस डालते हैं तो रनिंग जो प्रेशर है हमारा वो हाइड्रोकार्बन का 10 से 12 के बीच रख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर 10 से 12 के बीच रखेंगे, जिससे हमारा जो fridge है वो कूलिंग भी अच्छी करे और गैस भी यानी कि ठंडा भी अच्छी तरीके से करे, बर्फ़ जमाए, ठीक है।
देख सकते हैं दोस्तों हमारा और बात की जाए दोस्तों इसके लास्ट प्रेशर, डिस्चार्ज प्रेशर की मैं बताता हूँ। हाइड्रोकार्बन का डिस्चार्ज प्रेशर 45 है, ठीक है। अगर लाइट नहीं आ रही है तो आप लोग 45 करिए, वैक्यूम करा, जैसे वैक्यूम करके लाइट भाग जाती है तो 45 आप लोग इसका प्रेशर डाल सकते हैं और घर आ जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपका fridge चल जाएगा। काफ़ी सारी मैंने फ्रिजों में ऐसा किया है कि मैं बगैर लाइट के भी गैस डाल के आया हूँ प्रेशर के हिसाब से, यानी कि डिस्चार्ज प्रेशर के हिसाब से, मगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है और अच्छी तरीके से हमारा काम हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों हमारी जो गैस वगैरह है वो अच्छी तरीके से डल चुकी है और हमारा जो fridge है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे इसकी लीकेज। एक बार मैं बाद में क्या करता हूँ, शैम्पू से झाग बनाने के बाद इसकी लीकेज एक बार चेक कर लेता हूँ कंफर्म करने के लिए कि हमारा fridge बढ़िया तरीके से, क्योंकि अगर दूसरी बार हम जाते हैं कस्टमर के घर तो कस्टमर थोड़ा नर्वस सा हो जाता है कि भाई पता नहीं कैसा मिस्त्री है ये। तो क्लियर ही एक बार जाओ और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप लोग fridge करके आओ, ठीक है। वो जितना ज़बरदस्त तरीके से करके आओगे आगे को कंप्लेंट भी उतनी की उतनी मिलेगी, ठीक। तो देख सकते हैं बिल्कुल हमारा fridge एकदम क्लियर हो चुका है, compressor डल के तैयार और बढ़िया कूलिंग कर रहा है, ठीक है। तो मैं मानता हूं दोस्तों वीडियो आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से समझ में आई होगी किस प्रकार से compressor चेंज करते हैं। अगर कोई भी आप लोगों का सवाल है तो आप लोग डायरेक्टली कमेंट में दो, कमेंट का जवाब मैं दोस्तों 24 घंटे से पहले पहले आप लोगों को दे देता हूं। तो आज के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी भी जाकर डायरेक्टली सब्सक्राइब कर लें और हर एक वीडियो लाइक कर दें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।